पाखंड फैलने के लिए दोषी कौन? महर्षि दयानंद पाखंड खंडनी पताका फहराए थे हरिद्वार में 1877 में। काशी के पंडितों से मूर्ति पूजा पर भी शास्त्रार्थ किया था। मूर्ति पूजा के विरोधी आदि गुरु शंकराचार्य भी थे। इन्होंने राजा महाराजा से मिलकर मूर्तियों को तोड़ा था। राजा राम मोहन राय भी मूर्ति पूजक नहीं थे। उनके पिता रमाकांत राय ने अपने पुत्र राम मोहन से मूर्ति न पूजने का कारण पूछा। राममोहन ने जवाब दिया, पिताजी, आपके चरण छूने पर आप हमें आशीर्वाद देते हैं, परंतु मूर्ति के सामने नतमस्तक होने पर मूर्ति हमें आशीर्वाद नहीं देती, तो क्या लाभ है इस मूर्ति के सामने नतमस्तक होने का? राम मोहन राय के पिता रमाकांत राय निरुत्तर रहे, कोई जवाब नहीं दिया और न उन्हें संतुष्ट कर पाए। राजा राममोहन एक संस्कृतज्ञ विद्वान थे, साथ कुरान और बाइबल के भी विद्वान थे। इधर स्वामी विवेकानंद जब रामकृष्ण परमहंस से मिलने को प्रथम बार गए तो नरेंद्र, जिनका नाम विवेकानंद हुआ, इन्होंने परमहंस जी से पूछा, बाबा, आपने मां काली को देखा है? उन्होंने जवाब दिया, अरे साले, मां को देखना क्या है, मां से बात भी किया हूं। काश अगर स्वामी विवेकानंद वेद के जानकार व संस्कृत के विद्वान होते तो फौरन रामकृष्ण परमहंस जी से यह पूछते, बाबा, जिसे आप काली माता कह रहे वह तो ईश्वर ही है, जिन्हें हम माता पिता बंधु सखा भी कहते हैं। अगर वही मां काली ही है तो उसे देखना कैसे संभव होगा? कारण परमात्मा निराकार है तो उसे देखा जाना संभव यह क्यों और कैसे? जिसे बाबा तुलसी ने भी कहा है, बिन पग चले सुने बीनू काना, अर्थात परमात्मा बिना पैर का चलने वाला, बिना कान का सुनने वाला, बिन आंख का देखने वाला, उसके शरीर होना यह सत्य कैसे? जिसे वेद में अछुक्रम अकायम कहा, उसका देखना यह कैसी बात आप कह रहे हैं? दुर्भाग्य तो यह है कि अगर विवेकानंद वेद पढ़ते, संस्कृत पढ़ते, लेकिन इस ज्ञान से विवेकानंद कोसों दूर थे, जिनके नजदीक राजा राममोहन राय थे। इससे देश का बड़ा नुकसान हुआ, जिन राममोहन राय को पूजना चाहिए था वहां स्वामी विवेकानंद और रामकृष्ण परमहंस की पूजा हो रही है, जिन्होंने मानव समाज को सत्य रास्ता बताने की जगह परमात्मा के नाम से दुनिया को भटका दिया। मात्र एक जगह नहीं, हमारे पग पग में इस प्रकार सबने मिलकर धोखा दिया है। जैसे दुनिया वालों को पता है, भारत में आजादी की बिगुल बजी थी अठारह में। सबसे पहले शाहिद होने वाले का नाम मंगल पांडे। अंग्रेजों से देश के लोग लड़ते रहे नब्बे वर्ष तक। इसके बाद उन्नीस में देश आजाद हुआ बताए गए। गाजर मूली को तरह भारतवासी अंग्रेज सेना के हाथों कटते रहे। इसके बाद भी लोग सुना रहे हैं, साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल, आजादी हमें दे गए बिना खड्ग बिना ढाल। अब न जाने सच क्या है। आज भारतवासियों को सत्य से रूबरू तो एक दिन न एक दिन होना ही पड़ेगा। इस प्रकार रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद, राजा रोहन मोहन दास, करमचंद गांधी आदि के जीवनी से सच तो हमें निकालना ही पड़ेगा।